नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel health tips in hindi में। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी प्रेगनेंसी के कुछ शुरुआती लक्षणों के बारे में, जिनसे आप जान सकते हैं कि महिला प्रेग्नेंट है या नहीं। दोस्तों, प्रेग्नेंट होने का कैसे पता चलता है, लड़की प्रेग्नेंट है या नहीं, ये कैसे पता करें? अगर आपके मन में भी गर्भावस्था की पहचान और प्रारंभिक लक्षण से जुड़े सवाल हैं तो आज इस वीडियो को ध्यान से देखें। ज़्यादातर महिलाएं पीरियड ना होने को प्रेगनेंसी के लक्षण मानती हैं, पर इसके अलावा कुछ लक्षण और भी हैं जिससे गर्भवती होने की पहचान कर सकते हैं। शुरू के पहले और दूसरे हफ्ते में प्रेग्नेंट होने के लक्षण कम दिखते हैं, पर अगर फर्स्ट वीक से फर्स्ट मंथ में प्रेगनेंसी का पता लग जाए तो समय पर ज़रूरी उपाय किए जा सकते हैं। जैसे कि जो लड़की व महिला गर्भवती होना नहीं चाहती वो शुरुआती लक्षण देखकर प्रेग्नेंट होने से बच सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं प्रेगनेंसी के कुछ शुरुआती लक्षणों के बारे में। नंबर एक, पीरियड ना आना। प्रेगनेंसी के शुरुआती लक्षण पीरियड से पता चलते हैं। गर्भ ठहरने के बाद महिला को पीरियड आना रुक जाते हैं। अगर आपको प्रेग्नेंट होने की संभावना लग रही है और आपको पीरियड भी नहीं हो रहे हैं तो ये प्रेगनेंसी के संकेत हो सकते हैं। कुछ महिलाओं को शुरू के दो हफ्ते में हल्की ब्लीडिंग भी हो जाती है, पर सिर्फ माहवारी ना आने के आधार पर महिला के गर्भवती होने की पुष्टि नहीं कर सकते, क्योंकि पीरियड मिस होने के और भी कई कारण हो सकते हैं। नंबर दो, जी मिचलाना और उल्टी आना। पीरियड बंद होने के बाद दो हफ्ते में उल्टी आने और जी मिचलाने जैसी समस्याएं होने लगती है। इस आधार पर गर्भधारण का पता चल सकता है। नंबर तीन, पेट में गैस बनना व सीने में जलन होना। प्रेग्नेंट महिला के शरीर में हो रहे बदलाव का असर पाचन क्रिया पर भी पड़ता है, जिससे पेट में गैस की शिकायत अधिक होती है। पेट में गैस बनने की समस्या एक हफ्ते से नौ महीने तक रह सकती है। पाचन क्रिया में बदलाव आने से सीने में जलन होना भी आम है। ऐसे में आप अचानक से छाती में जलन महसूस कर सकते हैं। नंबर चार, स्वाद बदलना। प्रेगनेंसी के पहले महीने में मुंह का टेस्ट कड़वा हो जाता है। ऐसे में जो भी कुछ खाते पीते हैं उसका जायका नहीं मिलता, सिर्फ खट्टी चीज़ों का स्वाद ही पहचान पाते हैं। नंबर पाँच, कब्ज की शिकायत। प्रेगनेंसी के दौरान शरीर में हार्मोन बदलाव होने के कारण पाचन शक्ति कमजोर होने लगती है और ऐसी अवस्था में महिला को कई बार कब्ज होना और ठीक से पेट साफ ना होने जैसी समस्याएं आने लगती हैं। नंबर छः, पेशाब अधिक आना। गर्भावस्था के दौरान शरीर में चल रहे हार्मोन्स में बदलाव की वजह से किडनी में रक्त का प्रवाह तेज होने लगता है और मूत्राशय में पेशाब जल्दी भर जाता है, जिस कारण बार-बार पेशाब होने की समस्या आती है। बार-बार पेशाब आना भी प्रेगनेंसी के लक्षणों में से एक है और जैसे-जैसे बच्चे का विकास होगा ये परेशानी भी बढ़ने लगती है। नंबर सात, ब्रेस्ट में बदलाव आना। महिला के स्तनों का आकार बदलना भी गर्भावस्था के प्रारंभिक लक्षण है।
प्रेगनेंसी के पहले दो हफ्तों में ब्रेस्ट में हल्की सूजन आने लगती है, जिससे उनके आकार में फर्क नजर आने लगता है। स्तन मुलायम व सूजन दिखने पर प्रेगनेंसी टेस्ट से इसकी पुष्टि कर सकते हैं। नंबर आठ, सिर दर्द रहना। शुरू के कुछ दिन सिर में दर्द रहना भी गर्भवती होने के संकेत हो सकते हैं। सिर में दर्द की समस्या हार्मोन्स में आए बदलाव की वजह से हो सकती है। नंबर नौ, स्वभाव में परिवर्तन आना। गर्भावस्था में शुरुआती लक्षण दिखने के अलावा जल्दी गुस्सा आना, स्वभाव में चिड़चिड़ापन होना, तनाव में रहना और ज़्यादा थकान होना भी आम है। तो दोस्तों, ये थे कुछ खास लक्षण जिनकी मदद से आप जान सकते हैं कि महिला प्रेग्नेंट है या नहीं। दोस्तों, आपको प्रेगनेंसी का जैसे ही पता चलता है, सबसे पहले डॉक्टर से मिलें और अपनी दिनचर्या के बारे में बताएं। और अगर आप किसी रोग के इलाज के लिए कोई दवा लेते हैं तो उस बारे में भी बताएं ताकि डॉक्टर आपको ज़रूरी सलाह दे सके। दोस्तों, आपको आज की जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। हम आप तक ऐसी ही नई और बेहतरीन जानकारियाँ पहुँचा सकें, इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। हम आपसे जल्दी ही मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें, खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।